देशबर में आज धूम धाम से मनाई जा रही है इद लखनों समेट कई शेहरों में इद की नमाज के बाद लोगों ने एक दूसरे को गले लगा कर इद की मुबारक बात दी धार्विगुरू मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने लोगों से सरकार के द्वारा बनाएगे नियम कानून का पालन करने की अपील किये बोले मस्चिदों के अंदर ही नमाज बढ़े लोगों ग्राइबरेली में इद के पर्व को देखते हुए कड़ी सुरक्षा ववस्था जिले भर में चप्पे चप्पे पर तैनात किया गया भारी पुलिस पोर्स पुलिस ने इदगा समेथ कई लाकों में किया है फ्लैग मार्च इद के तेवार के लिए मुझाफर नगर में भी कड़ी सुरक्षा ववस्था अलर्ट मोट पर पुलिस और प्रशासन रोल से की जा रही है निग्रानी और एया में इद के तेवार को देखते हुए पुलिस ने किया है फ्लैग मार्च सड़क पर बाइक से बेवज़ा घूमने वाले लोगों की हो रही है तलाशी रूर्की में मस्चिदों और इद्गाह में अदा की गई इद की नमाज नमाज के दौरान सुरक्षा के कड़े इंतलसा अक्षे त्रितिया और परश्राम जयनती पर लोगों को शुब कामनाई दी है त्वेट अक्षे त्रितिया के पावन पर्व की हार्दिक बधाई अक्षधा ट्रेटिया के औससर पर वरांजसी में हजारों लोकों ने किया गंदास्नान सुबस में गंदा के घाटों पर उंणिगु है भी अक्षरत रितिया के पावन पर्वो पर मत्वा के बागे बिहारी मंदीर पहुचे लाखोश रधालू बागे बिहारी को गर्मी की तपिश से बचाने के लिए जंतन का किया जाएगा ले पिएम किसान योजना के लाभार्थी किसानों का ग्यारवी किस्त इलतिजार आज होगा खत्म किसानों के खाते में 2000 रुपे की पिएम किसान समान निधी होगी ट्रांसफर उत्रा खंड में चंपाव सीट पर उप्चुनाव के तारिकों का एलानिक 38 माई को होगी वोटिंग 3 जुन को मतगर्ना है भाजपा ने मैदान में उतार दिया सेम पुषकर सिंग धामी को कॉंग्रेस ने अभी नहीं तै किये उमिद्वार कि ना यूपी के मुखे सचेर दुर्गाश श्रंकर मिश्रा ने कानपूर में स्मार्ट सिटी के तहत हो रहे विकास कारियों की समिक्षा की बोले विकास कामों को समय से पूरा करना प्राथ मिक्ता किसान नेतार आखे श्रिकैत का लाउडी स्पीकर पर बड़ा बयान बोले धार्मी का धार पर दोनों तरफ के लाउडी स्पीकर बंध होने चाहिए नोजा के गाजन गलेरिया मॉल के लॉस्ट लेवन पप में हुए ब्रिजेश राई की हत्या मामले में एक और आरूपी की गिरफतारी बाउंसर जैवीर श्वर्मा समय तब तक नौ लोग किये गिरफता जौनपूर में च्वाक्त neई पांच लोगों को बोली मारी है एक की मौत चार लो गमफीर रूप से गाइल है वराण सिर्फ़क ये गये श्रावस्थि में ट्रेक्टोर ट्रॉली की बोलोरोस से टक्कर हो गई हापते मांथारों लोग गमफीर रूप से घाइल हुए पारबंकी के कोटवा धाम जा रहे थे तिर्थिया थी भदोही में दो मंसिला इमारत में लगी भीश्वर आग बारा घंटे के बाद भी आग पर नहीं पाया जा सका है कापूर कानपूर में बच्चा चोरी होने का मामला आया है सामने परिजुनों ने पुलिस पर लगाए गम फीर आरोग कहा बच्चे की तलाज के लिए पुलिस मांग रही पच्चास जार रुपए लखनओ की जियारपी पुलिस ने चार बाग रेलवे स्टेशन से बच्चा चोरी कर बेचने वाले गिरोग के चार लोगों को किया है गिरफता सोन भदर में बारात के दौरान हुए विवाद में एक श्वक्स की हत्या हो गई गाने को लेकर हुए विवाद में जम कर मार पीठ हुई गोरकपूर में बीए और बेट की फ़जी डिग्री पर नौकरी कर रहा सिक्षक गिरफतार हुआ गोरकपूर ने दिवर्या से फर्जी सिक्षक को पकड़ा ग्रेटर नोड़ा के एक सोसाइटी के बेस्टमेंट में बाइक स्कूटी की टक्कर में जगडा हुआ युवक और महिला के बीच में जम कर मार पीठ हुई प्रयाग्राज के नैनी इलाके में बहन को बुलाने गय श्वक्स को बहनोई ने गोली मारी गंभीर हालत में श्वक्स को अस्पताल में दाखिल करवाया गया सुप्रिम कोर्ट के आदेश के बाद 11 साल जेल में बंद कामिल खान को मिला इद का तौफा रिहा होकर आज अपने घर पहुचेंगे मेरा